Hello everyone, a very very good morning to all of you. Welcome to JRFadda. मैं अदिति आज आप सभी लोगों का मॉर्निंग सेशन लेकर आपके सामने हूँ। पेपर वन हम सभी लोग पढ़ रहे हैं, Beck-Benchers 2.0 सीरीज आप लोगों के लिए ऑन कर रखी है और कल हम लोगों ने 25 टाइप्स ऑफ रिसर्च को एक ही वीडियो के अंदर रिवाइज किया था, यानी कि रिसर्च के दो से चार नंबर हम लोगों ने कल के सेशन में पक्के किए थे। तो आज का जो हमारा ये सेशन है ये डेडिकेटेड होने वाला है कंप्यूटर में आप लोगों के किस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं, यानी ict वाला जो यूनिट है पेपर वन का, वहां से एक क्वेश्चन तो गारंटी है कि आएगा ही आएगा, वो है आपकी Memory से रिलेटेड। कंप्यूटर की different different types of memories होती है, अलग अलग प्रकार की मेमोरीज होती है, चाहे वो प्राइमरी हो, सेकेंडरी हो, टर्शरी हो, आपके लिए कैश हो, रजिस्टर्स हो और Memory हायरार्की के सवाल हो, सारे के सारे क्वेश्चंस आज ही हम सॉल्व करेंगे। सबका रिवीजन एक ही बारी के अंदर आज मैं करवाने वाली हूँ। तो एक बार जल्दी से मेरा एवी मुझे चेक करवाएंगे, वीडियो को लाइक एंड शेयर करेंगे सो that सब जो है हमारे साथ में ज्वाइन कर लें। Good morning Mansi, good morning Ash, good morning Ashwini, Sana, Mukul, Harish, Monika, Sarita, कैसे हो सभी लोग? I hope सब बढ़िया होंगे, सबकी तैयारी भी बहुत बढ़िया चल रही होगी। कल मैंने आप लोगों को रिवीजन के लिए वीडियो दिया था, किया था क्या? रिवाइज वीडियो किया था, पीडीएफ डाउनलोड करके रिवाइज करी थी चीज़ें। चलो बहुत ही बढ़िया बात है अगर आपने रिवाइज किया था तो। आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। I hope कि सभी बच्चे आ जाएंगे विद इन वन मिनट। आप सभी लोगों को मैं बता दूं, अगर नए आए हो, कोई भी ऐसा है जो फॉर द फर्स्ट टाइम मुझे देख रहा है, तो मेरा नाम अदिति है। पेपर वन और कंप्यूटर साइंस पेपर टू है जिससे मैंने अपना jrf क्वालिफाई किया। और आप सभी लोगों को बता दूं कि कंप्यूटर साइंस के लिए मैंने एक अलग से डिफरेंट चैनल भी बनाया है, लेट्स डिकोड विद अदिति के नाम से। इसके अलावा आप सब लोगों ने बोला था कि मैम मेन चैनल पे भी कुछ होना चाहिए, तो मैं इस संडे को कम से कम तीन से चार घंटे की एक मैराथन लेके आ रही हूँ, जिसमें मैं पूरा 2022 वाला और 23 वाला पेपर आपके सामने सॉल्व कर रही हूँ, ठीक है ना। तो ये सेशन का मैराथन मैं ऑलरेडी लगा चुकी हूँ, जितने भी स्टूडेंट्स देखना चाहते हैं वो मेरे साथ में इस सेशन को देख सकते हैं, ठीक है ना। इससे आपका पेपर टू का भी बहुत सारा काम हो जाएगा। ये मेन चैनल पे ही होगा, इसी चैनल पर संडे के दिन आप लोगों के लिए मैराथन आएगी। जैसे हम लोग हर सुबह एक मोटिवेशनल कोट के साथ में शुरू करते हैं, तो आज का जो मेरा मोटिवेशनल कोट है वो ये है कि आप सब लोग अच्छे से जानते हैं कि हो सकता है कि ऐसा लगता होगा कि यार हमने डिसाइड किया था कि कल से पढ़ाई करेंगे, फिर कल भी चला गया, फिर सोचते यार कल से करेंगे, फिर वो कल भी चला गया। फिर भी मुझे ऐसा लगता है अपने आप पर इतना हार्श नहीं होना चाहिए। हर एक दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, नई शुरुआत करने का दिन होता है और इसीलिए कहा जाता है कि हर एक दिन जो है वो आपके पास में ऐसा है जो आप कंट्रीब्यूट कर सकते हो अपने लाइफ के अंदर, चेंज लेके आ सकते हो। हो सकता है कल आपने कम पढ़ाई करी हो तो आज आप ज़्यादा पढ़ाई कर सकते हो। हो सकता है यार कल का दिन अच्छा नहीं था मैम, सब कुछ ख़राब ही हो रहा था, है ना, ऐस मज़ा ही नहीं आ रहा था। कोई दिक्कत नहीं है, अगला दिन फिर आएगा, नई सुबह होगी, कुछ और बेहतर हो जाएगा, कुछ और नया हो जाएगा, क्योंकि हर दिन जो है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कीमती है। मैं सिर्फ आपको UGC NET एग्जामिनेशन के लिए नहीं बोल रही हूँ, इन जनरल भी बोल रही हूँ। जिस भी डेस्टिनेशन पर हम पहुँचना चाहते हैं उनसे बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि जो वो रास्ता हम तय करते हैं ना, वो जो जर्नी आप तय कर रहे हो उसमें आप क्या करते हो, आप कैसे रहते हो, आपने क्या सीखा, आपने क्या सिखाया, ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती है। तो इस समय को वेस्ट नहीं करना है और ये नहीं सोचना है कि यार नहीं हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। पॉजिटिव थिंकिंग के साथ में आगे बढ़ना है। दो बहुत ही प्यारे कमेंट्स मुझे कल के सेशन में मिले। कल बहुत सारे बच्चों थे जिन्होंने क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव रिसर्च के आंसर्स दिए, सभी बच्चों ने सही आंसर वहां पर लिखे थे। कॉजैलिटी के बारे में भी एक बच्चे ने बहुत बढ़िया और प्यारा सा बड़ा लंबा सा कमेंट जो है वो किया था। बट दो ऐसे कमेंट्स थे जो मुझे पढ़ के मुझे खुद भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। एक सेल्फ बिलीफ इंसान का जो है वो बढ़ता है। तो एक मुझे पता नहीं इनका यूज़र आईडी क्या है, क्योंकि इन्होंने सिर्फ यूज़र फिर इन्होंने N B one X B nine इस तरीके से इनका यूज़र आईडी बना हुआ है। आप अपना नाम लिख सकते हो क्योंकि एक्चुअली में जिस अकाउंट से आपने लॉगिन किया हुआ है वो अकाउंट शो करता है यहाँ पर। इन्होंने लिखा कि ये पेड स्टूडेंट है और स्टिल ये क्या करते हैं, यूट्यूब की सारी क्लासेस देखते हैं। ये चीज़ मैं सभी के सभी पेड स्टूडेंट्स को बताना चाहती हूँ जिनको हमेशा ऐसा लगता है। देखो मैंने हमेशा एक चीज़ बोली, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपने पेड कोर्स ले लिया तो इसका मतलब है कि अब आपका सिलेक्शन डन है। ठीक है, पेड के अंदर आप लोगों को जो भी मैंने प्रॉमिस किए कि सारे के सारे रिकॉर्डिंग क्लासेस मिलेगी वो मिलती है, सारे के सारे लाइव डाउट सेशंस मिलेंगे वो भी मिलते हैं, सारे के सारे और भी चीज़ें हैं जो आप लोगों को मिलती है पेड के अंदर, है ना। प्रॉपर स्केड्यूल मिलता है, टीचर का ध्यान मिलता है, है ना, आपकी सारी पीडीएफ्स, आपके हैंडबुक, सब कुछ आपको मिलता है पेड के अंदर। इनफैक्ट पेड वाले स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली और कुछ भी आने वाला है अभी नवंबर के अंदर, तो बहुत सारी चीज़ें जो होती है, टेस्ट सीरीज के लिए भी उनको पे नहीं करना होता। बट स्टिल जब एक पेड स्टूडेंट को मैं बोलती हूँ कि यार ये वाला यूट्यूब क्लास आपको लेना चाहिए या आपको रिवीजन करना चाहिए, या मैं नहीं भी बोलूँ ऑटोमेटिकली अगर वो ये चीज़ करने लग जाए तो इसका मतलब ये होता है कि उसे का रिदम खुद से ही बन गया है। क्योंकि ऐसा नहीं कि ये पेड है, ये यूट्यूब है, या हमने पेड ले लिया तो अरे भाई हम क्यों यूट्यूब देखें, ऐसा नहीं होता है। मैं तो सब जगह सेम ही पढ़ाऊंगी, हर जगह। मैं तो फ्री पे भी उतनी मेहनत करती हूँ जितनी पेड पे करती हूँ। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना गेन कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि इंसान है यार, ज़रूरी तो नहीं हमेशा मैं सेम बातें ही करूंगी। हो सकता है मैंने उस क्लास में कुछ बोला और इस क्लास में कुछ और बोल दूँ, तो आपके लिए तो अच्छा ही है, रिविजन भी हो जाता है। तो अच्छा लगा ये पढ़ के कि यार ये हर क्लास में आती है या आता है, जो भी है अभी पता नहीं है मुझे, बट ये बहुत अच्छा लगा मुझे पढ़ के कि एज अ पेड स्टूडेंट भी आते हैं। एक कमेंट था जो सरिता ने किया है, सरिता चौहान 9746 इनका हैंडल है। इन्होंने बताया कि हिंदी मीडियम का स्टूडेंट होते हुए भी मैम मेरे को सारी चीज़ें समझ में आ गई, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों के लिए एक मोटिवेशन है, जितना ज़्यादा मेहनत से आप चीज़ें समझोगे उतना अच्छा आपके लिए होगा। ऐसा कुछ नहीं है हिंदी इंग्लिश ये वो, मैंने कल पीडीएफ भी आपको दे दी थी हिंदी के अंदर, बट स्टिल अच्छा लगा ये देखकर कि आप सभी लोग जो है वो आपके हिंदी वाले बच्चे को भी समझ में आ रहा है। टेस्ट सीरीज आपको पता ही है, W W W dot jrfadda dot com पे जाके ले सकते हो। मात्र सेवन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ के अंदर आपकी टेस्ट सीरीज है पेपर वन की, जाके ले सकते हो। ठीक है, ये सारे सब्जेक्ट्स की टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, लेना चाहो तो ले सकते हो। कॉस्ट आपको मैंने बताई दी है, थर्टी वन टोटल मॉक टेस्ट है जो पेपर वन और paper one plus paper two दोनों के मिल जाएंगे। ठीक है जी, अब सेशन शुरू करते हैं आज का, और पूरी की पूरी कहानी मैं एक बारी में आपको सारी समझा दूंगी और ऐसा गारंटी है कि भाई आपके लिए मेमोरी का पूरा रिवीजन हो जाएगा, पूरा स्नैपशॉट आज के सेशन में मिलेगा आपको। तो एक बार जल्दी से एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ में थम्स अप करेंगे और एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ ही इस पूरे टॉपिक को पढ़ेंगे, क्योंकि टॉपिक मजेदार है, टॉपिक के आने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हैं और it will be very very fruitful for you. तो एक पॉजिटिव एनर्जी और एंथुसियाज्म के साथ में क्लास शुरू करनी है। जैसे मैं एनर्जेटिक हूँ वैसे आप भी एनर्जेटिक होने चाहिए। तो एक बार थम्स अप करेंगे सभी लोग लाइव चैट में, रेडी है कि नहीं है? <clears throat> रेडी है? चले शुरू करें। चलो बच्चे, अब बात ऐसी आ जाती है कि कंप्यूटर के अंदर ये जो मेमोरी की बात आप कर रहे हो मैम, ये जो ict यूनिट है आप लोगों की, इस आईसी, ict यूनिट में हम सबसे मेजोरिटी चीजें क्या पढ़ते हैं मैम, हम कंप्यूटर के बारे में पढ़ते हैं। और कंप्यूटर के लिए बात ऐसी है मैम, हम उसको इनपुट देते हैं, वो कुछ ना कुछ प्रोसेसिंग करता है और हमको आउटपुट देता है। जब वो प्रोसेसिंग करता है, जैसे एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग है कि मुझे इनपुट मिला, मैंने प्रोसेसिंग करी और फिर मैंने आपको आउटपुट दिया, तो ये पूरे के पूरे दौरान इनपुट को कहीं लाके स्टोर करना पड़ेगा, आउटपुट को देने से पहले स्टोर करना पड़ेगा। जब प्रोसेसिंग कर रहे हो तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको स्टोर करनी पड़ेगी, जो स्टोर किया हुआ है उसको आपको यूज़ करना पड़ेगा, है ना भाई। कैसे प्रोसेस करना है इसका भी आपने अलग से एक इंस्ट्रक्शन का लिस्ट बना रखी होगी, भाई क्या क्या काम करना है, कैसे कैसे काम करना है। तो इन सब चीज़ों के दौरान हमें एक चीज़ समझ में आ गई कि मैम सब सारी चीज़ों का जो मेन सेंट्रल एंटिटी है कंप्यूटर के लिए वो है उसकी मेमोरी। कंप्यूटर की मेमोरी जितनी ज़्यादा अच्छी, जितनी ज़्यादा फास्ट होगी, उतना बेहतर कंप्यूटर हमें लगता है। मैंने आप लोगों से एक सेशन के अंदर पूछा था कि आपके एक नॉर्मल कंप्यूटर को हम लोग मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेकंड के यूनिट से नापते हैं, ठीक है ना, मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेकंड, इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जाती है। फुल फॉर्म वाले सेशन में Beck-Benchers का जो फर्स्ट सेशन था 2.0 का, उसी में मैंने आपको बताया था मिलियंस इंस्ट्रक्शंस पर सेकंड, इसमें हम उसकी ताकत को नापते हैं कि ये कितने मिलियंस ऑफ इंस्ट्रक्शंस को एक सेकंड के अंदर सॉल्व कर सकता है। अब सॉल्व करने के लिए मैम दिमाग तो लगाएगा, और दिमाग ही तो क्या है, मेमोरी है आपके लिए। भाई दिमाग कैसे लगाएगा, आपको सारी चीजें याद है, अब याद है क्योंकि आपने कहीं ना कहीं उसे स्टोर करके रखा है, तभी तो वो याद है। हमारे जैसे ह्यूमन बीइंग के साथ होता है बिल्कुल मैम वैसे ही। तो अब मैं ये कहती हूँ कि ये मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेकंड करता है, बट जो आपको सुपर कंप्यूटर होते हैं, बड़े कंप्यूटर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, वो ma'am floating point operations per second के ऊपर काम करते हैं, फ्लॉप्स के ऊपर। ये और ज्यादा तेज होते हैं, यानी इनकी मेमोरी तो मैम और ज्यादा फास्ट होती होगी। जितना जल्दी इनको जो मेमोरी है, जितना जल्दी इनकी जो मेमोरी है वो आप सभी लोगों के लिए क्या करेगा, जितनी जल्दी इनकी मेमोरी इनको जवाब देगी उतना जल्दी मैम ये इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करेंगे और उतना जल्दी और उतना आसानी से ये काम करेंगे। तो जितनी तेज आपकी मेमोरी उतना बेहतर जो है वो आप लोगों के लिए मेमोरी होती है। अच्छा मैम, सिर्फ तेजी से हम किसी की मेमोरी या किसी का ताकत का पता लगा सकते हैं क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। सिर्फ तेजी से नहीं, जैसे सुपर कंप्यूटर्स अपनी तेजी के लिए जाने जाते हैं। एक और होते हैं आप लोगों के लिए जो कि होते हैं main frames. Main frame computers एक और टाइप के कंप्यूटर्स होते हैं जो अपने स्टोरेज के लिए जाने जाते हैं। जैसे कि बैंक है, ठीक है ना, बैंक के अंदर जिस प्रकार का डेटाबेस यूज होता है, जिस प्रकार के कंप्यूटर सिस्टम्स यूज होते हैं, या इसरो के अंदर एक आप लोगों के लिए जो है वो कंप्यूटर लगा हुआ है, ये सब जो होते हैं ये ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा को स्टोर करके रखते हैं, बहुत ज़्यादा डेटा को स्टोर करके रखते हैं। तो कुछ ऐसे होते हैं जो स्पीड के लिए काम करते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो मैम स्टोरेज के लिए जाने जाते हैं। ऐसा नहीं कि जिसके पास में ज़्यादा स्टोरेज है तो वो तेज़ काम नहीं कर सकता, बिल्कुल कर सकता है, बट जाने किसके लिए जाते हैं? स्टोरेज के लिए। और सुपर कंप्यूटर्स किसके लिए जाने जाते हैं? अपनी स्पीड के लिए। तो ये चीज़ याद रखिएगा, जो मेन फ्रेम कंप्यूटर्स हैं इनकी स्टोरेज, इनके पास में जो ये मेमोरी है मैम, ये बहुत ज़्यादा है। अच्छा, आज का जो आपका होमवर्क सवाल है, चलो वो पहले ही सेशन के पहले ही स्लाइड में लिख लो। आपके लिए मैं ये पूछूंगी कि स्टोरेज में और मेमोरी में क्या डिफरेंस होता है, कोई मुझे बता सकता है तो ज़रूर बताएगा कमेंट करके। फिलहाल मैं आगे बढ़ती हूँ कि मैम ये सारी चीज़ों से हमको ये समझ में आता है कि आप ये कहना चाहते हो कि जो कंप्यूटर की मेमोरी है वो कंप्यूटर की मेमोरी जितनी ज़्यादा आपके लिए तेज़ होगी या जितनी ज़्यादा बड़ी होगी उतना हमको फ़ायदा है। <clears throat> जितनी तेज़ हो या जितनी बड़ी हो। अब मुझे एक बात बताओ, जो चीज़ बहुत बड़ी है उसके अंदर मुझे कुछ ढूंढना है, मैं आपको एक गोडाउन दे दूं और उस गोडाउन में जाके बोलूं कि जाके ये पेन ढूंढ के लेके आओ, तो मैम उस पूरे बड़े से गोडाउन में आप बहुत सारे पेन्स रख सकते हो, बहुत सारा सामान रख सकते हो। हाँ, बट एक पर्टिकुलर सामान को ढूंढने में मैम समय बहुत ज़्यादा लग जाएगा। और वहीं मैं आप लोगों को बोलूँ कि आपके पास में बॉक्स है, बचपन में हम ड्राइंग बॉक्स यूज़ करते थे, है ना, उसके अंदर हम हमारा सारा सामान, पेंसिल, शार्पनर, रबर, सब सारा सामग्री लेके जाते थे स्कूल में। करना कुछ होता नहीं था हमने स्कूल में जाके, तो लड़ाई करके ही वापस आने थे और फिर टिफिन खा के, बट स्टिल हम बड़ा जमा के लेके जाते थे। वो बॉक्स है, गोडाउन के कंपैरिजन में कितना छोटा है वो, और वहां पर रखा हुआ पेन है, आपका पेन है, तो वो तो मिल ही जाएगा ना बड़ी आसानी से। सही बात है। बिल्कुल उसी तरीके से हमें ये चीज़ समझनी है <clears throat> कि कंप्यूटर की भाषा के अंदर या तो आप क्या बोल सकते हो कि जो आपकी मेमोरी है, या तो आप लोग बोलोगे कि आपकी मेमोरी जो है वो कैसी है, वो आपके लिए तेज़ है, है ना, बहुत तेज़ हो, या आप ये बोलोगे कि जो आपकी कंप्यूटर की मेमोरी है उसकी जगह से आप उसको कंपेयर करोगे। तो हम ये कह रहे हैं कि मैम जितनी बड़ी मेमोरी होगी उसमें उतना ही धीरे डेटा को ढूंढना पड़ेगा यार, क्योंकि मैम बहुत बड़ा है ना तो ढूंढने में समय लगेगा, और जितनी छोटी मेमोरी होगी मैम वो उतनी तेज होगी। तो इसका मतलब ये है क्या कि सुपर कंप्यूटर्स के अंदर मैम बहुत छोटा मेमोरी होता होगा? नहीं, ये इसका बिल्कुल मतलब नहीं है। जाहिर सी बात है हमें जगह भी ज़्यादा चाहिए और तेज़ भी एक्सेस करना है, तो हम इस चीज़ के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की मेमोरी की एक हायरार्की बना लेते हैं। हम क्या कर लेते हैं मैम, हम गोडाउन भी रख लेते हैं, और जो सामान बहुत जल्दी जल्दी हमको ढूंढना है, जल्दी जल्दी एक्सेस करना है, उसके लिए हम क्या रख रहे हैं, बॉक्स भी रख रहे हैं। तो हम स्टोरेज के लिए क्या करते हैं, इस तरीके से छोटे से बड़े क्रम के अंदर हम उनकी एक ऑर्डर को सेट कर लेते हैं, हायरार्की बना लेते हैं। इसी कॉन्सेप्ट को हम लोग बोलते हैं मेमोरी हायरार्की। इतना समझ में आया क्या? एक बार थम्स अप करेंगे, इतना समझ में आया तो। ये चीज समझ में अगर आ गई है तो। अब देखो मैं आप लोगों को ये चीज क्यों बता रही हूँ, हमें परफेक्ट ट्रेड ऑफ चाहिए होता है साइज में और स्पीड में। तो हमारे पास में जो ये मेमोरीज हैं, ये मेमोरीज को हम लोग पढ़ते हैं दो प्रकार से। कुछ ऐसी मेमोरीज होती है जिनको हम कहते हैं इंटरनल मेमोरी और कुछ ऐसी मेमोरीज होती है जिनको हम कहते हैं एक्सटर्नल मेमोरी। अब इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ तो मैं आपको ये चीज़ ज़रूर समझाना चाहूँगी, आप सभी लोगों को मदरबोर्ड के बारे में थोड़ी बहुत खबर ज़रूर होनी चाहिए। ये जो है ये आपका मदरबोर्ड है, मोबो जिसको हम लोग बोलते हैं। और जो आपका मदरबोर्ड है उस मदरबोर्ड के ऊपर एक होता है जिसे हम कहते हैं नॉर्थ ब्रिज और एक होता है जिसे हम लोग कहते हैं साउथ ब्रिज, ठीक है ना। नॉर्थ ब्रिज वो वाला पॉइंट है जहां पर आपका मेन आदमी, मेन आदमी कौन होता है, सीपीयू, क्योंकि ये कंप्यूटर का ब्रेन है, ये यहाँ रहता है, ठीक है ना। आप लोगों के लिए जितनी भी आपकी इंटरनल मेमोरीज है वो इंटरनल मेमोरी कहाँ रहती है, वो रहती है आपके नॉर्थ ब्रिज वाले पार्ट पर। और बाकी जितने भी एक्सपेंशन स्लॉट्स हैं या जितने भी आपके एक्सटर्नल स्लॉट्स हैं, जैसे कि आप लोगों के लिए इवन आपकी जो हार्ड ड्राइव है वो भी हो गई, ये सब की सब चीजें जो है जो कि आपके यूजर से रिलेटेड होती है, जहां से आपका यूजर का इनपुट आउटपुट आता है, वो कहाँ रहते हैं, वो रहते हैं साउथ ब्रिज पर। ये क्यों बता रही हूँ, क्योंकि मेमोरी से ही रिलेट करता है आपका कॉन्सेप्ट बसेस का, internal buses and external buses, ठीक है ना। Address bus, data bus, control bus, तीन प्रकार की बसेस होती है ना। तो जो यूजर है, यूजर जो डेटा देगा या यूजर जो डेटा लेगा वो सीपीयू, वो मदरबोर्ड के साउथ ब्रिज वाले पार्ट से लेता है। और हार्ड डिस्क ड्राइव आपकी एक ऐसी मेमोरी है जिसमें आपका यूजर का डायरेक्ट इंटरफेस होता है, है ना। यूजर डेटा कहाँ से देगा और कहाँ लेगा, हार्ड ड्राइव के ऊपर। हार्ड डिस्क ड्राइव नाम सुना है आपने, एचडीडी। ये जो है पार्ट, इस पार्ट से सारे डेटा को हम इस पार्ट पे नॉर्थ ब्रिज पर लेके जाते हैं, फिर फाइनली नॉर्थ ब्रिज के थ्रू सीपीयू जो है उसे एग्जीक्यूट करता है। नॉर्थ ब्रिज पर आप लोगों की जो एक बहुत प्यारी मेमोरी रहती है उसे हम कहते हैं मेन मेमोरी, जो चलती है रैंडम एक्सेस टेक्नोलॉजी पे, therefore the name random access memory. ये कौन सी है आपकी मैम? ये आपकी रैम मेमोरी है। तो सबसे जो दो आपको बड़ी मेमोरीज दिखती है, बड़ी इन द सेंस जिसका बड़ा रॉब है, वो है आपकी एक तो मेन मेमोरी जिसको हम बोलते हैं रैम, और एक है आपकी हार्ड डिस्क ड्राइव। सबसे ज्यादा लेन देन, सबसे ज्यादा बातचीत जो है वो इन्हीं के बीच में होती है मैम, सबसे ज्यादा।
बट ऐसा नहीं है, इनके बीच में और भी बहुत सारी मेमोरीज होती है। हाँ, बट ये जरूर याद रखना, यूजर का इनपुट आउटपुट कौन से ब्रिज पे जाता है? साउथ पर। और ये ब्रिजेस पर कौन से डेटा लेके जाने के लिए बसेस यूज होती है? एक्सटर्नल बसेस यूज होती है। और इंटरनली डेटा को ट्रांसपोर्ट करने के लिए, है ना, नॉर्थ ब्रिज तक डेटा को पहुंचाने के लिए कौन सी बसेस यूज होती है? इंटरनल। यहां पर सारी मेमोरीज जो रखी है इंटरनल मेमोरी, यहां पर जो हम एक्सटेंडेड मेमोरीज लगाते हैं कहलाती है एक्सटर्नल मेमोरी। अब ये कैसे पता चलेगा? जैसे कि आपकी मैग्नेटिक टेक्नोलॉजी पर बनी हुई हार्ड डिस्क ड्राइव, अभी अभी मैंने बताया आपको, ठीक है, आपके लिए सॉलिड स्टेट ड्राइव, आपके लिए जितनी भी ऑप्टिकल डिवाइसेस होती है सारी की सारी आपकी ऑप्टिकल स्टोरेज, सीडी, डीवीडी, है ना, ब्लू रे की डिस्क। इसके अलावा जो भी आप सभी लोग फ्लैश मेमोरीज पढ़ते हो ना, जैसे आपकी पेन ड्राइव, ये सब की सब चीजें किस पर लगती है? आपके सेकेंडरी ब्रिज पर लगती है, जो कि आपका साउथ ब्रिज होता है, है ना। ये सारी चीजें हमने समझी है। ये आपके लिए लेवल वन क्वेश्चंस है, इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में अब पूछे जाने लग गए हैं, ठीक है। पिछली बार ही मैंने एक स्टेटमेंट देखा था ब्रिज वाला, इसीलिए दोबारा से आपको ये सारी चीजें रिवाइज करवा रही हूँ, ठीक है। अब देखो, मेन जो आपको रिवीजन करना है वो करना है आपको रैम का, कैश का, आपके सीक्वेंशियल एक्सेस वाली मेमोरी का, वर्चुअल मेमोरी का और आप लोगों की रोम का, ठीक है ना। तो हम लोगों ने जो मेन मेमोरी पढ़ी है उस मेन मेमोरी में रैम आप लोगों को पढ़नी है। फिर हम लोगों के पास में इंटरनल और एक्सटर्नल मेमोरीज के अलग अलग प्रकार है, वो हम लोगों को पढ़ने हैं। तो एक एक करके हम जो है ये सारी चीजों को पढ़ने वाले हैं। अब जैसा मैंने आपको बोला, साइज में जितनी ज्यादा बड़ी मैम उसके अंदर उतना ही ज्यादा मुश्किल है डेटा को ढूंढना, इसीलिए साइज में तो वो बड़ी है बट उसके अंदर डेटा को ढूंढने में ज्यादा समय लगता है। तो ये जो होती है ये होती है आपकी लेवल फोर वाले मेमोरीज। ये जो मेमोरीज है इनको हम लोग कहते हैं मैग्नेटिक टेप्स, जो सबसे नीचे है, सबसे बड़ी है, ठीक है, और इसीलिए इसके अंदर डेटा ढूंढने में समय ज्यादा लगता है। तो हम वो डेटा इसके अंदर रखें जिसका रोज काम नहीं पड़ता है। <coughs> सही बात है ना मैम। जैसे कि जैसे एक बात बताओ, आपने नाम सुना होगा ना डेटा वेयर हाउस, आपसे ugc net exam में भी पूछा गया data ware houses. Data ware houses पर जो रखा हुआ डेटा है वो कौन से टाइप की मेमोरी में रखा है? वो रखा हुआ है मैम मैग्नेटिक टेप टाइप की मेमोरी के अंदर। किस पे? Magnetic tape. मैग्नेटिक टेप्स जो होते हैं वो आप लोगों की बिल्कुल टेप ड्राइव्स जैसी होती है, ठीक है ना। जैसे आपको याद हो तो बचपन में कैसेट्स आती थी और उस टाइप की जो मेमोरी हम यूज करते थे, है ना। अब आज भी वो यूज होती हैं, बट कहाँ पर यूज होती हैं मैम? क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा स्लो एक्सेस के साथ में आती है, बहुत धीरे ये काम करती हैं, तो हम इनके अंदर यूजुअली वो डेटा रखते हैं जिसको हमें बस स्टोर करके रखना है, ज़्यादा केसेस में वो यूज़ आती नहीं है, है ना। रोज़मर्रा के काम में मैम वो काम नहीं आती इतनी, तो हमने रख रखा है। जैसे कि बहुत बड़े बड़े सर्वर्स है, बहुत बड़े बड़े सर्वर्स के पास में बहुत सारा पुराना डेटा रखा है। जैसे कि आप फेसबुक पे दिन भर सारा डेटा डालते हो, इंस्टाग्राम पे दुनिया भर का आपका जहान का डेटा डालते हो, मैंने कहाँ गया, कहाँ कॉफ़ी पी, किसके साथ पी, किसके साथ नहीं पी, सब आप डालते हो। तो भाई करोड़ों लोग हैं जो उसके ऊपर डाल रहे हैं ये सारा डेटा। अब इस सभी डेटा का रोजमर्रा के अंदर क्या काम है, ये तो कहीं ना कहीं जाके स्टोर हो रहा है। तो जहां जाके स्टोर हो रहा है वो मेटा का सर्वर्स होंगे। ये जो मेटा के सर्वर्स होंगे, इन सर्वर्स के लिए उसने डेटा वेयर हाउसेस बना रखे होंगे, जहां पर वेयर हाउस का मतलब क्या होता है, अरे बड़ा सा गोडाउन जहां पर सामान रखा रहता है, रोज काम नहीं आता है मैम, कभी कभी काम आता है। तो कभी कभी काम वाली जो चीजें हैं वो हम लोग रखते हैं हमारे मैग्नेटिक टेप्स में, डेटा वेयर हाउसेस के अंदर, टर्म याद रखिएगा। देन आता है आप लोगों के लिए ऑप्टिकल डिस्क। ऑप्टिकल डिस्क जैसे तो कॉम्पैक्ट डिस्क हो गई, आपके डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क हो गई, इस प्रकार की जो आपकी डिस्क होती है ये आती है आप लोगों के। देन ये थोड़ी छोटी होती है, इनके अंदर हम कम स्टोरेज रख सकते हैं और ये थोड़ी आप लोगों के लिए क्या होगी, तेज। ऑब्वियसली बात है मैम, मेमोरी का साइज जैसे ही छोटा होगा तो हम सामान जल्दी ढूंढ पाएंगे। तो ये कंपैरेटिवली मैग्नेटिक टेप से तेज होते हैं एक्सेस के अंदर। ये इसी प्रकार का मेमोरी हायरार्की बना रही हूँ, ठीक है ना। तो आपके ऑप्टिकल डिस्क जो होती है फिर वो आती है। ऑप्टिकल डिस्क कैसी है मैम, ये भी एक्सटर्नल ही है। सीडी अलग से डालते थे आप कंप्यूटर के अंदर, फिर निकाल लेते थे। एक रीराइटेबल होती है, है ना, एक ओनली रीडेबल होती है, ऐसे अलग अलग प्रकार की सीडीज हमारे पास में आती थी। देन आपके पास में आती है ऐसी मेमोरी जो हर कंप्यूटर के ऊपर होती ही होती है। ये है आप लोगों के लिए कौन सी, ये है आप लोगों के लिए मैग्नेटिक डिस्क, जिसको हम लोग बोलते हैं हार्ड डिस्क ड्राइव। ये जो है ये है आपकी सेकेंडरी मेमोरी। कौन सी मेमोरी? Secondary memory. ये वो मेमोरी है मैम जिसमें यूजर का डायरेक्ट क्या होता है, रिलेशन होता है। यूजर का सारा का सारा डेटा, सारा के सारे इंस्ट्रक्शंस, दुनिया जहान की जो जो यूजर को देनी है कंप्यूटर को, वो कहाँ जाके स्टोर होता है सबसे पहले मैम? सबसे पहले वो जाके स्टोर होता है आपके सेकेंडरी मेमोरी में, that it is hard disk drive. ये मैग्नेटिक टेक्नोलॉजी से बनता है, इसीलिए इसका नाम है मैग्नेटिक डिस्क। मैग्नेटिक डिस्क जो है मैग्नेटिक प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके डेटा को स्टोर करता है। ये जो आपकी मैग्नेटिक डिस्क होती है, ये मैग्नेटिक डिस्क में आपको ये चीज ध्यान रखनी है कि इसके अंदर मूविंग पार्ट्स होते हैं। क्या होते हैं जी? मूविंग पार्ट्स होते हैं। अगर मैं मैग्नेटिक डिस्क आपको दिखाऊं, अभी आगे जाके डायग्राम भी इसका आप लोगों को दिखेगा, पर आपको ये समझना है कि जो आपकी मैग्नेटिक डिस्क है ये कुछ इस तरीके के कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स हम लोग इमेजिन करते हैं कि इस तरीके से ये बनी हुई है ऐसे, है ना। ये जो सर्कल्स मैंने बनाए ना कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स, इनको हम कहते हैं ट्रैक्स। ये जो मैंने बनाए हैं इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें हम लोग कहते हैं ट्रैक्स। और फिर हम इनको क्या करते हैं, हम इनको इस तरीके से अलग अलग सेक्टर में डिवाइड कर लेते हैं। इस तरीके से अलग अलग सेक्टर्स में हमने इसको डिवाइड कर लिया है। और ऐसा जो है आपके पास में एक डिस्क नहीं है, ऐसी आपके पास में बहुत सारी डिस्क है, वो बहुत सारी डिस्क एक साथ ऐसे कनेक्टेड है, ऊपर भी डेटा रखते हो, नीचे भी डेटा रखते हो, फिर दूसरी डिस्क ऊपर भी डेटा, नीचे भी डेटा, तो ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा भी स्टोर कर लेती है। और साथ ही साथ क्या होती है, क्योंकि ये मैम आपके किस पे आ रही है? सेकेंडरी लेवल पे आ गई, टर्शरी लेवल पे नहीं है। मैग्नेटिक टेप्स और ऑप्टिकल डिस्क दोनों से ही कैसी है मैम? तेज है, ठीक है ना। अब यहाँ पर ये जो आपने बनाए हैं ना, ये कहलाते हैं सेक्टर्स, ठीक है ना। और ये सेक्टर्स और ट्रैक्स का ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट आया ना, ये इंटरसेक्शन पॉइंट है जो कहलाता है ब्लॉक्स, जहां पर आपका एक्चुअली डेटा रखा जाता है। तो आप करेक्ट ट्रैक में पहुंचोगे, फिर करेक्ट सेक्टर में पहुंचोगे और फिर आप किस पे पहुंचोगे? करेक्ट ब्लॉक पर, जिस ब्लॉक पर बाइट फॉर्म के अंदर आपका डेटा स्टोर होता है। इसको हम लोग बाइट भी बोलते हैं, बाइट्स। बाइट्स तो जानते ही हो ना, आठ बिट्स से मिलके एक बाइट बनता है, ठीक है ना। अब ये जो आप लोगों ने डेटा स्टोर करके रखा है, इसे ढूंढने के लिए हमारे पास में क्या होता है, हमारे पास में एक रीड राइट हेड होता है मैम। ये जो रीड राइट हेड है ये आगे और पीछे होता रहता है और ये डिस्क जो होती है ये अपने सेंटर पॉइंट पर लगातार क्या होती रहती है, रोटेट होती रहती है। तो ये रोटेट होती रहती है और रीड राइट हेड आगे पीछे आगे पीछे होता रहता है। तो मूविंग पार्ट से बनी हुई होती है और ये क्योंकि मूविंग पार्ट से बनी होती है, प्लस इसके अंदर बहुत सारे आपके हैवी हैवी आइटम्स लगे हुए हैं, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी यूज कर रहे हो, तो ये थोड़ी हैवी होती है वेट के अंदर और इसके टूटने के भी ज़्यादा चांसेस होते हैं। इसीलिए हमने हार्ड डिस्क के कंपैरिजन में एक बेटर सेकेंडरी मेमोरी को चूज किया, जो कि एप्पल ने सबसे पहले यूज करके दिखाया था, जिसका नाम था सॉलिड स्टेट ड्राइव। क्या नाम था? Solid state drive. ये जो आप लोगों का रीड राइट हेड है ना, ये रीड राइट हेड ये आपको मदद करता है किसी भी एक पर्टिकुलर बाइट पर पहुंचने के लिए कि डेटा वहां से निकालना है। ये जो डेटा आप निकालते हो उसमें जो समय लगता है वो समय आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। अगर आपको करेक्ट ट्रैक पर पहुंचना है तो आपके पास में जो समय लगता है करेक्ट ट्रैक पर पहुंचने में, क्या मुझे बता सकते हो ना कि उस समय का नाम क्या होता है? इसे हम कहते हैं सीक टाइम। क्या कहते हैं? Seek time. करेक्ट सेक्टर पर पहुंचने में जितना समय लगता है उसे हम कहते हैं रोटेशनल लेटेंसी, और फिर करेक्ट बाइट पर आप लोग पहुंच जाते हो। एसएसडी पहले सबसे पहले एप्पल में चलता था, पर अब ऐसा नहीं है। एसएसडी जो है वो आपके सभी कंप्यूटर, सभी लैपटॉप्स पे, सब पे कनेक्टेड होता है। अब आज के जमाने में दोनों होते हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे बोलूं कि ये जो आप लोगों के लिए मैग्नेटिक डिस्क मैंने आपको बना के दी है, इस मैग्नेटिक डिस्क का सबसे अच्छी बात क्या है? सबसे अच्छी बात है कि इसके पास में ये जो मैं बता रही हूँ ना रीड और राइट, ये रीड और राइट इसके पास में बहुत ज्यादा होते हैं। सबसे अच्छी बात इसकी ये है, कंपैरेटिवली जो सॉलिड स्टेट ड्राइव है उसके पास में वो तेज होती है, इससे हल्की भी होती है। क्यों? सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी से बनी हुई है, ये तो मैग्नेटिक से बनी हुई है, है ना। प्लस उसके पास में मूविंग पार्ट्स भी नहीं होते हैं, वो स्टेशनरी पार्ट से बनी है, ये मूविंग पार्ट से बनी हुई है। तो वो बाकी सभी चीज़ों में तो बहुत अच्छी है, वेट में भी हल्की होती है, पावर भी कम कंज्यूम करती है, मूविंग पार्ट्स भी नहीं होते हैं, समझ रहे हो? ऐसा नहीं कि लगातार रोटेट होने वाली मेमोरी, सब चीज़ों में अच्छी है, स्पीड में भी तेज होती है, सब कुछ अच्छा है। बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम उसकी क्या है कि उसके अंदर रीड और राइट हेड जो होता है अपना, वो limited number of read write कर सकता है, यहाँ पर कंपैरेटिवली ज्यादा कर सकता है। इसीलिए आज के टाइम पे भी आप हार्ड डिस्क ड्राइव लगाते ही लगाते हो, चाहे आपने सॉलिड स्टेट ड्राइव लिया है, स्टिल आप क्या लगाते हो, hard disk drive. Secondary memory है भैया, बहुत बढ़िया मेमोरी है, लंबे समय से चलती आ रही है, लंबे समय तक चलेगी। <clears throat> इतना क्लियर हुआ क्या मैंने क्या बताई है? मैं देखो एक ही स्लाइड से आपको कम से कम 10-15 क्वेश्चंस बता दूंगी जो आपके पिछले स्टेटमेंट्स में मैंने देखे हैं, ठीक है। तो ये रीड राइट हेड वाला, मूविंग पार्ट वाला सवाल एज अ स्टेटमेंट पिछले साल ही मुझसे आई थिंक शेयर किया था, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के एक स्टूडेंट ने, उसके पेपर में ये सवाल बना था, इसीलिए बता रही हूँ कि जरूरी है, बढ़िया है, सुन लो, ठीक है। तो हार्ड डिस्क ड्राइव का समझ में आई गया है। हार्ड डिस्क ड्राइव मैंने आपको बताई कि सबसे ज्यादा किस लिए यूज आती है, क्योंकि यूजर की मेमोरी है ये। यूजर सबसे ज्यादा किससे इंटरेक्ट करता है मैम, इसी से करता है। जब आप कोई भी काम करते हो आपके कंप्यूटर के अंदर और कंट्रोल एस आप दबा देते हो, तो कंट्रोल एस दबा के वो डेटा परमानेंटली जहां जाके स्टोर होता है, क्योंकि कंट्रोल एस दबाते परमानेंटली डेटा स्टोर हो गया, तो परमानेंटली जहां पर डेटा जाके स्टोर होता है वो डेटा एक्चुअली में आपके हार्ड डिस्क ड्राइव पे जाके ही स्टोर हुआ है। डेटा को परमानेंटली सेव करके रखती है ये, ठीक है ना। ये नीचे की जितनी भी मेमोरीज मैंने अभी तक आपको बताई, ये सारी की सारी परमानेंटली ही डेटा को सेव कर सकती है, जब तक आप डिलीट नहीं करोगे अपने आप डिलीट नहीं होता है ये, ठीक है ना। तो आप अपने कंप्यूटर पे काम करते हुए जब कंट्रोल एस दबाते हो उसके बाद डेटा कहाँ जाता है पूछा जाएगा, तो सेकेंडरी मेमोरी के अंदर जाता है। ये नेचर में वॉलेटाइल हुई कि नॉन वॉलेटाइल हुई, तो याद रखेंगे नेचर में कैसी है मैम ये सभी के सभी अभी तक जो पढ़ाई नॉन वॉलेटाइल है। नॉन वॉलेटाइल का मतलब है जैसे ही पावर ऑफ तब भी डेटा रहेगा। कंट्रोल एस कर दिया था ना मैं, परमानेंटली सेव कर दिया था। इसीलिए कहते हैं ना जब भी आप काम करो तो काम करते करते हमेशा क्या करते रहा करो, आप उसे सेव करते रहा करो, कंट्रोल एस दबाते रहा करो। उससे होगा क्या, सेकेंडरी मेमोरी में डेटा चल जाएगा, और जब सेकेंडरी मेमोरी में डेटा चला जाएगा तो वो परमानेंटली सेव है, फिर लाइट जाएगी तो भी दिक्कत नहीं होगी। दिक्कत कब होगी, दिक्कत होगी अब आप लोगों के लिए इसके ऊपर वाली मेमोरीज के ऊपर। देखो इससे पहले कि मैं आप लोगों के लिए रैम वाली मेमोरीज पर आ जाऊं, हम लोग जो है वो एक और मेमोरी पढ़ेंगे जो कि है आप लोगों के लिए रोम, जो कि आपकी मैग्नेटिक डिस्क के ऊपर और रैम के नीचे आती है। रीड ओनली मेमोरी, क्या नाम बताया मैंने, रोम, रीड ओनली मेमोरी। ये भी एक प्रकार की नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है, डेटा को परमानेंटली स्टोर करके रखती है, और ये बहुत अच्छी मेमोरी है। अच्छी मेमोरी इन द टर्म्स की आपके कंप्यूटर के जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट काम है, यानी वो सारे काम जो ऑपरेटिंग सिस्टम को करने होते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम जहां से इंस्ट्रक्शंस उठाता है, क्योंकि मेमोरी क्या बताया मैंने मैम, कंप्यूटर की भाषा में या ह्यूमन बीइंग की भाषा में मेमोरी वो जगह है जहां पर सारी चीजें आपने संभाल के सेव करके रखी है। अब आपको कोई भी काम करना है, वो काम कैसे करना है, कब करना है, ये सारे इंस्ट्रक्शंस रखे हैं ना कहीं। जब तक वो इंस्ट्रक्शंस का पेज नहीं आएगा मैं काम कैसे करूंगा।
तो वो सारे के सारे इंस्ट्रक्शंस जो ऑपरेटिंग सिस्टम को एग्जीक्यूट करने हैं, किस सीक्वेंस में एग्जीक्यूट करेगा, कैसे एग्जीक्यूट करेगा, ये सारा का सारा डेटा आपके रीड ओनली मेमोरी के ऊपर रखा रहता है। ये जो आपकी रीड ओनली मेमोरी है, इसमें सबसे मेन प्रोग्राम आपका रखा रहता है जो होता है कंप्यूटर को स्टार्ट करने का, कंप्यूटर का बूटिंग प्रोग्राम, जो कहां पर रखा होता है मैम, वो आपके रखा होता है बूट स्ट्रैप नाम है उसका, जो आपके रोम के ऊपर ही रखा रहता है। इवन आपके जितने भी डिवाइसेस हैं कंप्यूटर के अंदर, चाहे वो इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है, स्टोरेज डिवाइस है, इंटरनल डिवाइस है, एक्सटर्नल डिवाइस है, जितने भी डिवाइसेस कंप्यूटर के पास में है, ऑपरेटिंग सिस्टम उनसे काम करवाएगा। अब कैसे उनको काम करवाना है, ये भी सारी कहानी कहाँ पर लिखी होती है, डिवाइस ड्राइवर्स नाम के जगह पर लिखी होती है। और ये जो डिवाइस ड्राइवर प्रोग्राम्स है, ये भी कहाँ सेव होते हैं, ये भी आपके रोम के ऊपर सेव होते हैं। मतलब इसमें मैम यूजुअली आप ऐसा बताना चाह रहे हो कि ऐसा डेटा आपने रखा है जो ऑपरेटिंग सिस्टम यूज कर रहा है, या आप ये भी बोलना चाह रहे हो कि ये डेटा तो मैम चेंज करने का कोई मतलब ही नहीं है, जो आपकी रीड ओनली मेमोरी है इस पर रखा हुआ डेटा कौन यूज कर रहा है, ऑपरेटिंग सिस्टम। जैसे अभी अभी मैंने बताया आपको आपके बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम का डेटा, जिसमें हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट है बूटस्ट्रैप, जो कि कंप्यूटर को ऑन करने का प्रोग्राम होता है, बूटिंग प्रोग्राम होता है। ये सारे इंस्ट्रक्शंस इसमें रखे हैं। देन आपके पास में जितने भी डिवाइसेस हैं, उन डिवाइस को चलाने के लिए हमारे पास में उनके डिवाइस ड्राइवर्स होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपने घर में नया प्रिंटर लाए होंगे तो प्रिंटर के साथ में एक सीडी आती है, आपने नया विंडोज़ इंस्टॉल किया है तो उसके साथ में एक सीडी आती है, उसको डालते हो तभी चलता है ना, तो वो उसका ड्राइवर है। जब तक आप हार्डवेयर के सॉफ्टवेयर वाले पार्ट को आपके कंप्यूटर में नहीं डालोगे तो हार्डवेयर काम कैसे करेगा, क्योंकि हार्डवेयर और ह्यूमन बीइंग के बीच की लेयर ही तो सॉफ्टवेयर है। हार्डवेयर को थोड़ी बोलूंगी, बोलूंगी प्रिंटर प्रिंट कर रहे तो ऐसे थोड़ी प्रिंट करेगा भाई, बाकायदा उसकी भी इज्जत है, तमीज से बात करो, तमीज से मतलब मशीन की भाषा में उसको समझाओ, तो हम उसके सॉफ्टवेयर के थ्रू उसको समझाते हैं। फिर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लोगे और फिर बोलोगे कंट्रोल पी, तो वो समझेगा अच्छा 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 प्रिंट देना है इसको, बदतमीजी नहीं कर रही है ये, प्रिंट मांग रही है, समझ नहीं आ रहा था मुझे। फिर वो लड़ाई सॉल्व होगी, तब जाके हार्डवेयर काम करेगा, क्योंकि हार्डवेयर सुनता थोड़ी है, हार्डवेयर सिर्फ सॉफ्टवेयर की भाषा भाषा समझ सकता है। तो ये आपके डिवाइस ड्राइवर्स हो गए, बूटस्ट्रैप हो गया। कुल मिला के आप लोगों का जो रोम है वो एक तरीके का क्या है, फर्मवेयर है, ठीक है। ये सब के सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। फर्मवेयर, फर्म का मतलब ही क्या होता है, फर्म का मतलब ही होता है अटल। अटल, अटल मतलब जिसे मिटाया नहीं जा सकता, जिसे हिलाया नहीं जा सकता। मैम ये हमेशा रहेगा, हमेशा उसके ऊपर रहेगा, ठीक है ना। तो ये फर्मवेयर को स्टोर करके रखता है। तो रोम जो होती है, पहली चीज नॉन वॉलेटाइल होती है, ठीक है, परमानेंटली डेटा को स्टोर करके रखती है। क्या मैम इसे हम कभी भी डिलीट कर सकते हैं? अब मान लीजिए कि हमारा मन किया हमारा मतलब मैन्युफैक्चरर का मन किया कि यार जो मैंने लिखी थी ना बूटिंग के अंदर मैंने सौ इंस्ट्रक्शन लिखे थे, पर अब नई टेक्नोलॉजी आ गई है, मैं एक काम करता हूँ, इस सौ इंस्ट्रक्शंस को कट करके मैं 95 इंस्ट्रक्शंस लिखना चाहता हूँ। मैं एक नई रोम चिप बनाऊंगा जो क्या होगी, जो मैम आपकी कम इंस्ट्रक्शंस के साथ भी वही काम कर देगी जो ज़्यादा इंस्ट्रक्शन के साथ, यानी जगह उसकी हम बचा सकते हैं। अगर मान लो मैन्युफैक्चरर कोई चेंज करना चाहता है तो जाहिर सी बात है इस पर रखा हुआ चीज़ आपको हटानी पड़ेगी, तभी तो नई चीज़ लिखोगे। अब ये काम सिर्फ और सिर्फ कौन कर सकता है, मैन्युफैक्चरर। जो यूजर होता है वो कभी भी रोम पे रखा हुआ डेटा डिलीट नहीं कर सकता। कौन कर सकता है, जिसने उसे बनाया है, जो उसका मैन्युफैक्चरर है। तो ये जो मैन्युफैक्चरर है ये क्या कर सकते हैं, रखे हुए डेटा को डिलीट कर सकते हैं। अब डिलीट करने के दो तरीके हैं, या तो आप सारा का सारा डेटा एक बारी में उड़ा दो, या आप क्या करो, जो डेटा रखा हुआ है इस पर इसे एक एक करके उड़ाओ। जैसे कि सिर्फ ये लाइन रिप्लेस करनी थी और इसकी जगह दूसरी लिखनी थी तो इसको डिलीट कर दिया, बाकी सब एज इट इज रहा, है ना। दो तरीके से डिलीट कर सकते हैं किसी भी चीज को, या तो पूरा का पूरा ही उड़ा दो, या फिर क्या करो मैम, पूरा का पूरा मत उड़ाओ, हम एक काम करते हैं, दो चार लाइन बीच में से हटा के कुछ नया ऐड कर देते हैं, इस तरीके से कर देते हैं। तो इनके लिए रोम को हम दो अलग तरीके से डिलीट करने के लिए ही बोलते हैं या इरेज करने के लिए हम लोग पढ़ते हैं। जैसे हम लोग बोलते हैं आपके डबल ई पी रोम और आपके लिए ई पी रोम। पी का मतलब यहाँ पर है प्रोग्रामेबल। प्रोग्रामेबल मतलब अब बता रही हूँ ना कि इस पर कुछ ना कुछ कर सकते हो, कोई ना कोई एक्टिविटी कर सकते हो, तो किसी ना किसी तरीके से आप इसे चेंज कर सकते हो, हेंस द नेम प्रोग्रामेबल, सही है ना। तो आपकी पी रोम मतलब प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। अब इसे आप सीधा इरेज करना चाहो तो erasable programmable read only memory, यानी पूरा का पूरा डेटा एक बारी में उड़ गया। ये डेटा कैसे उड़ेगा? ये डेटा उड़ेगा जैसे मैंने राइट हैंड साइड पर इसीलिए आज ये वाली स्लाइड यूज करी है। ये कौन है? ये है मिस्टर सन। मिस्टर सन क्या कर सकते हैं? मिस्टर सन अपने यूवी रेडिएशंस की मदद से पूरे के पूरे डेटा को एक बारी में उड़ा सकते हैं। डेटा छोड़ो मैम, ये तो इंसान को उड़ा देते हैं। कभी राजस्थान में आइएगा आप जून वाले महीने में, मई जून वाले महीने में, अप्रैल मई जून, पूरे के पूरे इंसान को ही उड़ा देंगे मैम, ये पूरा का पूरा ग्लूकॉन डी ले जाते हैं ये इंसान का। तो जब ये हम इंसान को लुटा सकते हैं, उड़ा सकते हैं, तो बेचारा डेटा क्या है? तो आपका जो ई पी रोम है वो ई पी रोम क्या करता है, यूवी रेडिएशंस की मदद से पूरे के पूरे डेटा को ही साफ कर देता है। कभी जीवन में कंफ्यूजन होगा ही नहीं इस एग्जाम्पल से। अब एक आता है डबल ई पी रोम। ये डबल ई के अंदर है electrically erasable programmable read only memory. Electrically कर रहे हो मतलब मैम आपने इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की है, सूरज जी का इसमें कोई हाथ नहीं है, सूरज जी चुपचाप बैठे थे, अपना कोई काम नहीं किया उन्होंने, छुट्टी पे थे सूरज जी, छुट्टी पे सूरज जी थे तो मैम किसी ना किसी प्रकार का मैन मेड फॉर्म हमको यूज करना पड़ेगा, है ना, लाइट का, वो क्या है, इलेक्ट्रिसिटी है। तो इलेक्ट्रिसिटी लगा के आप क्या कर सकते हो, एक एक डेटा को डिलीट कर सकते हो।
तो ये हो गई आपकी electrical erasable programmable read only memory और एक हो गई इरेजेबल। रोम के बारे में सारी कहानी क्लियर है क्या? ये रोम कहाँ आती है मैम? हार्ड डिस्क ड्राइव के तो ऊपर आती है, और किसके नीचे आती है मैम? आपके रैम के नीचे आती है, इनके बीच में ये कहीं होती है। मैम अभी आपने सॉलिड स्टेट ड्राइव भी बताया था, उसकी भी पोजीशन बताओ ना। हार्ड डिस्क ड्राइव है, फिर सॉलिड स्टेट ड्राइव है, फिर आपकी रोम है, फिर आपका रैम है। आप समझ गए? ये मत करिए ना किसी दिन कि एसएसडी को ज्यादा तेज बता दिए रोम से, ना ऐसे नहीं। रोम भी एक प्रकार की इंटरनल मेमोरी है, ये एक्सटर्नल है, ये दोनों एक्सटर्नल मेमोरीज है, हार्ड डिस्क ड्राइव और solid state drive. ROM, RAM, cache, registers, ये सब इंटरनल मेमोरीज। इंटरनल मेमोरीज कहाँ रहती है, कौन से ब्रिज पे रहती है मदरबोर्ड के? जल्दी से कमेंट करके बताओ, अभी समझाया मैंने थोड़ी देर पहले। नहीं बेटा, फ्लैश जो है, फ्लैश मेमोरी अभी बताऊंगी। फ्लैश मेमोरी जो है वो अलग टाइप की मेमोरी है। फ्लैश मेमोरी जो है वो आप लोगों की होती है जैसे कि pen drive, pen pen drive वाली मेमोरी है ना, जो ब्लू रे डिस्क वाली मेमोरी होती है, वो कहाँ आती है मैम? वो आपके जहां सॉलिड स्टेट ड्राइव आता है उसी के आसपास आती है, ठीक है ना, उसी के आसपास आती है। फ्लैश मेमोरी बोले तो आपकी पेन ड्राइव जैसे मेमोरी, वो कहाँ आती है? वो यही आती है, एसएसडी के आसपास आती है वो। तो आप ये कह सकते हो कि एसएसडी और रोम के कहीं ना कहीं बीच में वो है। इंटरनल मेमोरी कहाँ रहती है? इंटरनल मेमोरी रहती है मैम नॉर्थ ब्रिज के ऊपर। यहाँ तक क्लियर हुआ क्या? ये सारी कहानी समझ में आई क्या? एक बार थम्स अप करेंगे सभी लोग और वीडियो को एक बार शेयर भी करेंगे। बिल्कुल मनीष, आपने बिल्कुल सही बोला है, memory is what your computer uses to store data temporary while storage where you can save it permanently. Very good, exact answer इन्होंने दिया है। यहाँ तक क्लियर है? चलिए मैम आगे की कहानी, आगे की कहानी बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगी क्योंकि अब शुरू हो रहे हैं मेन मेमोरी के ऊपर चर्चा। मेन मेमोरी नाम ही मेन है तो सोचो कितनी मेन होगी। जब आप कंप्यूटर पे कोई भी काम कर रहे हो तो वो जो आप काम कर रहे हो उसे हम लोग बोलते हैं करंट काम, करंटली एग्जीक्यूटेड इंस्ट्रक्शंस, है ना। जो आप करंट में काम कर रहे हो, किसी भी तरीके का काम कर रहे हो आप कंप्यूटर के अंदर, जितने भी करंटली एग्जीक्यूटेड इंस्ट्रक्शंस हैं वो सब के सब कहाँ रहते हैं? मेन मेमोरी के अंदर रहते हैं। आपका जो सीपीयू है वो सीपीयू सबसे ज्यादा बात किससे करता है? आपकी रैंडम एक्सेस मेमोरी टेक्नोलॉजी पर चलने वाली मेन मेमोरी से काम करता है। मेन मेमोरी आपकी है ही मेन इसलिए क्योंकि जब तक आपने किसी भी इंस्ट्रक्शन को, किसी भी डेटा को रैम के अंदर नहीं लेके आए हो, सीपीयू उसे एग्जीक्यूट नहीं करेगा, इसीलिए इसका नाम है मेन। तो ये क्वेश्चन आप लोगों के 2023 जून एग्जाम में पूछा गया था, currently executed instructions are kept in which type of memory? तो करेक्ट आंसर इसका होगा main memory, random access memory, RAM.
समझ गए? ये चीज अपन ने पहले भी पढ़ी है, जो पुराने स्टूडेंट्स होंगे उनको अच्छे से पता होगा कि ये चीज आपने पहले भी पढ़ी है। हाँ बिल्कुल बोलते हैं, जितने भी टाइप की सेकेंडरी मेमोरी होती है, ठीक है, उनको हम ऑक्सिलरी मेमोरी भी बोलते हैं, इसमें कोई गलत बात नहीं है। इतना क्लियर है क्या? तो अब करंटली हेल्ड एग्जीक्यूशन वाले जितने भी आपके इंस्ट्रक्शंस हैं, डेटा है, वो कहाँ रहते हैं? रैम के अंदर रहते हैं। रैम जो है, देखो मैंने कहाँ बनाया है मैम, ऊपर बनाया है रोम से भी, यानी कंपैरेटिवली ये क्या है, हाई स्पीड मेमोरी है। अगर काम कंपेयर करोगे तो मैग्नेटिक टेप सबसे स्लो है, फिर ऑप्टिकल डिस्क है, फिर आपके लिए मैग्नेटिक डिस्क है, फिर आपके लिए क्या है, सॉलिड स्टेट ड्राइव है, फिर आपके लिए रोम है, फिर आप लोगों के लिए आती है रैम। जो रैम होती है वो आपकी तेज होती है। तेज क्यों होगी मैम? छोटी होगी, बिल्कुल सही बात है। जो चीज छोटी होगी उसमें सामान आसानी से ढूंढा जा सकता है। ये छोटी होती है पर तेज होती है, और मेन है क्योंकि सारा का सारा करंट वाला एग्जीक्यूशन यहाँ पर रखा होता है। अगर आपने किसी भी इंस्ट्रक्शन को रैम में नहीं रखा तो सीपीयू से एग्जीक्यूट नहीं करेगा। अब ये बात आ जाती है जो आप लोगों का रैम होता है ये किससे बना होता है, तो ये बना होता है सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी के साथ में। किससे बना होता है? Semiconductor technology. और जो आपका रैम है वो एक्चुअली में है क्या? वो है डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसके अंदर कौन से प्रकार की टेक्नोलॉजी होती है? तो आपके पास में होती है डायनामिक। क्या नाम लिखा हुआ है? डायनामिक। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जो यहाँ बनेगा। नेचर कैसा है इसका? डायनामिक। आपसे पिछले साल 2023 जून में भी ये सवाल पूछा गया है, फरवरी में भी मैंने एक शिफ्ट में एग्जाम्पल देखा है क्वेश्चन का। आपसे ऐसे पूछा गया था कि एक ऐसी मेमोरी का नाम बताइए, ऑप्शंस दिए हुए थे चार, आपको एक ऐसी मेमोरी का नाम बताना था जो हाईली रिफ्रेश होती है, जिसकी रिफ्रेश रेट सबसे ज्यादा होती है, जो सबसे ज्यादा बार रिफ्रेश होती है, है ना, सबसे ज्यादा बार। तो बहुत सारे बच्चे इसके अंदर क्या रख के आ गए थे, बहुत सारे बच्चे इसके अंदर लिख के आ गए थे कैश या रजिस्टर, क्योंकि उनको ऐसा लगता है ना छोटी मेमोरी है तो एक बार का भरा हुआ डेटा फिर हटाएंगे, फिर दूसरा नया डेटा, फिर दूसरा नया डेटा। नहीं, नाम में ही डायनामिक है, डायनामिक जो लगातार चेंज होता है। तो main memory, random access memory जो है आपकी, जो एक्चुअली किससे बनी है, dynamic random access memory technology से बनी है, ये हाईली रिफ्रेश्ड होती है। सबसे ज्यादा रिफ्रेश होने वाली मेमोरी कौन सी है? आपकी मेन मेमोरी है। इस तरीके से आपको आंसर करना था, ठीक है। मैम ये किससे बनती है? सेमीकंडक्टर तो ठीक है, समझ में आ गया। बनती किससे है? बनती है ये बेटा ट्रांजिस्टर्स से। किससे बनती है? ट्रांजिस्टर्स से बनती है, ठीक है। तो ट्रांजिस्टर से बनती है, आपकी डायनामिक है नेचर में, और इसका नाम है मेन मेमोरी। समझ में आ गया? साइज में किससे छोटी है और किससे बड़ी है ये भी क्लियर है, समझ में आ गया। डेटा कैसे ढूंढेंगे, सीपीयू के लिए ये मेन क्यू है, ये सब चीजें मैम क्लियर है। आगे बढ़ जाते हैं। आगे आता है हमारे पास में रैम का छोटा भाई, डायनामिक रैम का छोटा भाई, जिसको हम कहते हैं स्टैटिक रैम। क्या नाम है ये? स्टैटिक रैम। इसका नाम है स्टैटिक। ये किससे बना हुआ होता है मैम? ये बना हुआ होता है फ्लिप फ्लॉप से। फ्लिप फ्लॉप क्या है? फ्लिप फ्लॉप एक ऐसा सर्किट है जो one bit at a time store करके रख सकता है। इसके अंदर क्या पावर है कि ये एक समय पर एक बिट को स्टोर कर सकता है। एक तरीके का सर्किट है जो कि लॉजिक गेट से बनता है। कंप्यूटर में हर एक चीज लॉजिक गेट से ही बनती है, डिजिटल डिवाइस है इसीलिए, है ना। तो आपके पास में ये जो सर्किट बनता है इसके अंदर हम एक बिट को एक समय के लिए होल्ड करके रख सकते हैं, स्टोर करके रख सकते हैं। इन्हीं फ्लिप फ्लॉप से बनती है आपकी स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, जिसको हम लोग कहते हैं कैश मेमोरी। कैश जो होती है वो मेन मेमोरी से कैसी होती है? तेज होती है, क्योंकि साइज में छोटी होती है। ठीक है जी। जो कैश है वो मेन मेमोरी और सीपीयू के बीच में लगी हुई है। तो आपने जो भी डेटा है जिसको बार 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 सीपीयू यूज कर रहा है, उस डेटा को ये क्या करती है, उस डेटा को हम मेन मेमोरी में से उठा के कैश में ले आते हैं, क्योंकि तेज है ना। तो सीपीयू तो मांग रहा है डेटा, अब सीपीयू को क्या पता, सीपीयू को नहीं पता होता इस मेमोरी हायरार्की के बारे में। सीपीयू को तो लगता है कि हाँ ठीक है मेरे पास कहीं से डेटा आना चाहिए, वो डेटा कहाँ से आ रहा है उसको कोई मतलब नहीं है। वो तो लॉजिकल एड्रेस दे देता है कि जाओ जी ढूंढ के लाओ। फिजिकल एड्रेस जो है वो आप लोगों के पास में वो हमें निकालना रहता है, ऑपरेटिंग सिस्टम करेगा वो सारे काम। तो आपने क्या किया, थोड़ा डेटा जो हार्ड डिस्क ड्राइव में रखा था जिसको आपको करंटली एग्जीक्यूट करना है उसे रैम में लाए, रैम से थोड़ा डेटा उठा के कैश में ले आए। अब कैश रैम से भी तेज है तो वो क्या करेगी, जल्दी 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 जो भी डेटा सीपीयू को चाहिए वो देती रहेगी। ठीक है जी। अब अगर मैं बात करूं तो आपके कैश मेमोरी से भी तेज एक मेमोरी होती है जिसका नाम होता है रजिस्टर्स। ये कौन सी मेमोरीज है? ये ऐसी मेमोरी है जो आपकी क्या कहलाएगी, ये भी आपके लिए very very high speed memory होती है। इसकी साइज सबसे छोटी होती है। अब क्योंकि साइज सबसे छोटी है तो सबसे तेज इसी में से डेटा आप निकाल सकते हो। ये वो बॉक्स है और ये वो गोडाउन है जो मैंने आपको एग्जाम्पल के तौर पर समझाया था, समझ गए हैं। अब मैं ये जो आपको चीज समझा रही हूँ कि जो रजिस्टर्स हैं वो बहुत ज्यादा तेज होते हैं, तो आप नोटिस करो कि ये मैम सीपीयू के अंदर ही रखे हुए होते हैं। सर वॉन न्यूमैन, ये थे कंप्यूटर आर्किटेक्चर के फादर, इन्होंने ये बोला था कि स्टोर्ड प्रोग्राम आर्किटेक्चर होना चाहिए। स्टोर्ड प्रोग्राम आर्किटेक्चर का मतलब ये है जिस डेटा पे इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करना है और जो डेटा है ये दोनों एक ही जगह रखो। एक ही जगह रखोगे तो सीपीयू का टाइम कम वेस्ट होगा और सीपीयू जो है जो भी डेटा मांगेगा तुरंत उसको मिल जाएगा। जब तुरंत उसको मिल जाएगा तो जल्दी एग्जीक्यूशन, जल्दी एग्जीक्यूशन तो सीपीयू का आइडियल टाइम कम हो जाएगा, मतलब सीपीयू कम टाइम वेस्ट करेगा, कम टाइम वेस्ट करेगा तो सीपीयू की एफिशिएंसी इंक्रीज हो जाएगी, जो हमारे पास में अल्टीमेट गोल है। <clears throat> यहां तक क्लियर है कि सभी को जो भी मैंने चीज समझाई, पूरी मेमोरी हायरार्की के साथ साथ इनके टाइप्स मैंने समझाए हैं। एक बार थम्स अप करके बताओ कि हाँ यार ये क्लियर है, ये क्लियर है तो मैं आगे चलूं।
अब देखो किस तरीके से क्वेश्चंस बनेंगे। प्राइमरी मेमोरी लिखा है, सेकेंडरी मेमोरी लिखा है, यही सेम चीज हिंदी में भी लिख दी है, ठीक है ना, तो दिक्कत आपको नहीं होगी। अब आपकी जो प्राइमरी मेमोरी है वो कौन सी मेमोरी होती है मैम? प्राइमरी मेमोरी एक ऐसी मेमोरी है जो टेम्परेरी डेटा को स्टोर करेगी और परमानेंटली स्टोर करेगी डेटा को, तो वो आपकी सेकेंडरी मेमोरी होगी। प्राइमरी मेमोरी जो है वो नॉर्थ ब्रिज पे रखी होती है और प्रोसेसर उसको डायरेक्टली एक्सेस करता है। ये जो है ये डायरेक्टली एक्सेसिबल नहीं होती है, सेकेंडरी आपकी मेमोरी, ठीक है, कहाँ रखी होती है? साउथ ब्रिज पे रखी होती है। नेचर की अगर बात करें तो प्राइमरी मेमोरी वॉलेटाइल भी हो सकती है जैसे कि रैम, नॉन वॉलेटाइल भी हो सकती है जैसे कि आपकी रोम। ऐसा नहीं है, ऐसा मत समझना कि सारी प्राइमरी हमेशा नॉन वॉलेटाइल ही होगी या हमेशा वॉलेटाइल ही होगी, नहीं। रैम, कैश, रजिस्टर्स ये सारे कैसे हैं? वॉलेटाइल है। बट रोम कैसी है? नॉन वॉलेटाइल है। ये कैसी होती है? ये तो हमेशा ही नॉन वॉलेटाइल होगी। जब भी आपको इस तरीके से एम दिख जाए किसी भी मेमोरी के आगे, चाहे एम रैम दिख जाए, चाहे आपका मैग्नेटिक डिस्क दिख जाए, एम दिख जाए तो याद रखना नॉन वॉलेटाइल करके आना है, क्योंकि मैग्नेटिक टेक्नोलॉजी से बना हुआ कोई भी चीज हमेशा नॉन वॉलेटाइल ही कहलाएगा, ठीक है। प्राइमरी मेमोरी जो होती है वो ज्यादा एक्सपेंसिव होगी। क्यों मैम? जो ज्यादा काम कर रही है, जो ज्यादा तेज है, वो पैसा तो मांगेगी ना। तो साइज में जो बड़ी है वो कैसी है? धीरे काम करती है। धीरे काम करती है तो पैसा भी कम लेती है, सस्ती होती है। पर जो मैम साइज में छोटी है वो तेज एक्सेस करती है, तेज एक्सेस करती है तो पैसा भी ज्यादा मांगती है। तो इस तरीके से याद रखना है, ठीक है ना। अगर बात किया जाए तो प्राइमरी मेमोरी जो है उनको हम सेकेंडरी सॉरी उसको हम सेमीकंडक्टर मेमोरीज भी बोलते हैं। यहाँ पर हम इनको ऑप्टिकल डिवाइसेस या मैग्नेटिक डिवाइसेस बोलते हैं। ये जो है ये आपकी इंटरनल मेमोरी के नाम से भी जानी जाती है। सारे टाइप्स इसके अंदर मैंने लिख दिए हैं। और ये क्या है? ये आपकी सेकेंडरी मेमोरी है, ठीक है ना। इस तरीके से हिंदी में भी अच्छे से इसको पढ़ लेना है। अब इसके केवल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। jrfadda के मॉक टेस्ट में इससे अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आए थे मैम। हाँ बिल्कुल, मैंने तो सारे मॉक टेस्ट इसी तरीके से बनाए हैं ना जो आपके एक्चुअली में काम कर सके, ठीक है। सारे स्टेटमेंट वाले ही सवाल हैं। आज रात को, जैसे कल रात को मैंने आपके 9 PM types of research के क्वेश्चंस डाल दिए थे, सुबह टाइप्स ऑफ रिसर्च पढ़ा के, सेम चीज़ आज करूंगी। आज टाइप्स ऑफ मेमोरी पढ़ाया है, शाम को 9 बजे आपको सारे टाइप्स ऑफ मेमोरी के क्वेश्चंस करवा दूंगी, फिर से वही 9 PM वाला सेशन। रजिस्टर्स की बात करूँ तो रजिस्टर्स बहुत ज़्यादा स्मॉल होते हैं, हाई स्पीड होते हैं, सीपीयू के अंदर ही रखे हुए होते हैं। जनरल पर्पस रजिस्टर्स के कुछ नाम हैं जो आपको याद रखने हैं, जैसे कि एक्यूमुलेटर रजिस्टर होता है, जैसे कि मेमोरी एक्स एड्रेस रजिस्टर होता है, मेमोरी बफर रजिस्टर होता है, प्रोग्राम काउंटर होता है, है ना। ये अलग अलग आप लोगों के पास में जनरल पर्पस रजिस्टर्स होते हैं। ये कुछ जनरल पर्पस हैं जो नाम याद रखोगे, फुल फॉर्म पूछी जाती है, ठीक है ना।
इस तरीके से आप लोगों की कैश मेमोरी होती है। देखो ये सेकेंडरी मेमोरी जो आप लोगों की हार्ड डिस्क ड्राइव मैंने आपको बताई, ये हार्ड डिस्क ड्राइव है, ये आप लोगों के लिए आपकी रैम मेमोरी है, ये आपके लिए कैश है और ये आप लोगों का सीपीयू है। सीपीयू के अंदर ही कौन रखे हैं, रजिस्टर्स रखे हुए हैं। कुछ इस तरीके से आप लोगों की मेमोरी की हायरार्की होती है। तो रैम से डायरेक्टली डेटा उठा के आप ला सकते हो, बट आप थ्रू कैश इसलिए लेके आना चाहते हो क्यों मैम कैश और ज्यादा तेज काम करता है। तो हम यहाँ पर रखा हुआ कुछ डेटा जो है वो उठा के यहाँ पर रख लेते हैं कि सीपीयू मांगेगा तो तुरंत दे देंगे। मान लो सीपीयू ने मांगा, सबसे पहले कैश में ढूंढोगे, नहीं मिला तो क्या करोगे, फिर मैम रैम के पास जाओगे, फिर रैम जो है वो आपको डेटा ढूंढ के देगा। अब देखो यहाँ पर एक और टाइप का सवाल है जो बनता है, तो मैं यहीं पर आप उसको पढ़ लो तो सॉल्व कर, करवा देंगे। आपके पास में जो सेकेंडरी मेमोरी है, हार्ड डिस्क ड्राइव है, वहां पर data in the form of pages store होता है, in the form of pages, very very important. ये मैं जानती हूँ कि बहुत ज्यादा लोग आपको ये चीज नहीं पढ़ाते हैं, बट बेटा एग्जाम में आता है, है ना। मैंने तो 2020 में अपनी पहली क्लास में ही एस रैम डी रैम पढ़ा दिया था। आधी जनता इसको आउट ऑफ सिलेबस बोलती है, स्टूडेंट्स भी और टीचर्स भी, पर it is not out of syllabus. Similarly for this one, it is not out of syllabus, आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं ऐसे सवाल, ठीक है। ये है आपके पेजेस, ये क्या है, <clears throat> यहाँ पर डेटा रखते हो in the form of frames, यहाँ पर डेटा आप रखते हो in the form of lines, cache lines भी बोलते हैं, कभी-कभी कैश ब्लॉक भी बोल देते हैं, दोनों एक ही बात है। तो यहाँ पर पेजेस के फॉर्म में, यहाँ पर फ्रेम्स के फॉर्म में है और यहाँ पर कैश लाइंस या ब्लॉक्स के फॉर्म में होते हैं, ठीक है ना। आप सभी लोगों को ये भी याद रखना है कि कैश के अंदर डेटा लाने के लिए एक प्रिंसिपल हम यूज करते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं locality of reference. Locality of reference इसको हम लोग बोलते हैं। ये चीज भी याद रखनी है कि कैश के अंदर अगर डेटा मिल गया तो कैश हिट कहलाता है, कैश के अंदर अगर डेटा नहीं मिला तो कैश मिस कहलाता है। अगर कैश मिस हुआ है तो डेटा कहाँ मिलेगा, कमेंट करके बताओ। आगे देखिए, आगे कैश मेमोरी क्या होती है, कैसे होती है, ये हमने बता ही दिया है, ये सारी चीजें इस पे मैंने लिख दी है। रैंडम एक्सेस मेमोरी की बात करूं तो प्राइमरी मेमोरी है, वॉलेटाइल है नेचर के अंदर, इसे आप मॉडिफाई कर सकते हो। डेटा हाईली रिफ्रेश, सबसे ज्यादा बारी रिफ्रेश कहाँ होता है, कौन से पॉइंट पे होता है डेटा, याद रखेंगे मैम रैंडम एक्सेस मेमोरी में होता है। एस रैम और डी रैम दो अलग-अलग प्रकार के रैम से आपके पास में, ये फ्लिप फ्लॉप से बनता है, ये किससे बनता है, ट्रांजिस्टर से बनता है। ये जो है ये कंटिन्यूअसली रिफ्रेश होने की जरूरत नहीं है, स्टैटिक है नेचर के अंदर, पर ये क्या है, ये कंटिन्यूअसली रिफ्रेश आप लोगों के लिए होता है क्योंकि नेचर में ही क्या है मैम, नेचर में ही डायनामिक है। इसके बाद में अगर मैं बात करूं तो आप लोगों के लिए जो कैश मेमोरीज होती है वो कैसी होगी, कंप्लीटली, कंप्लीटली डिपेंड करेगा कि आप जो है वो यहाँ पर principle of locality of reference का यूज करके डेटा को किस तरीके से ढूंढ पाते हो, इसके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है ना।
एस रैम जो होती है वो फास्टर होती है, कैश ऑफ कोर्स फास्टर होती है, जो फास्ट है वो एक्सपेंसिव होगा और ये हीट भी कम कंज्यूम आपकी करती है, ठीक है। डेंसिटी की बात करूं तो हमेशा याद रखना जो कैश मेमोरी होती है वो लो डेंसिटी पे होती है और जो आपकी रैम होती है वो हाई डेंसिटी पे होती है। ये डेंसिटी वाला नया चीज़ है। फिर आया रोम। रोम क्या करता है ये मैंने पूरी सेशन में समझाया है आपको, प्रोग्रामेबल, इलेक्ट्रिकली इरेजेबल, इरेजेबल, और एक होता है आपका मास्किंग रोम। मास्किंग रोम भी एक तरीके का रोम है जहां पर आप मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे जो भी चीज़ें लिखते हो वो सारी की सारी चीज़ें परमानेंट रहती है। इसे हम बोलते हैं मास्किंग रोम या मास्क रोम, ठीक है। रैंडम एक्सेस मेमोरी और रीड ओनली मेमोरी में क्या डिफरेंस होता है ये भी हमने पढ़ लिया है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई। इस तरीके से मैंने डिस्क प्लेटर्स आपको बना के दिखाए थे, बताया था रीड राइट हेड क्या होता है, कहाँ पे ट्रैक्स होते हैं, कहाँ पर होते हैं, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी का इस्तेमाल ये करती है, चुंबकीय होती है, ठीक है। यहाँ पर अगर बात की जाए तो सीक टाइम, करेक्ट ट्रैक पर पहुँचना, करेक्ट सेक्टर पर पहुँचना आपके लिए रोटेशनल लेटेंसी और डेटा की ट्रांसफर रेट होती है, मतलब एक समय पर एक गिवन टाइम के ऊपर कितना डेटा आप ट्रांसफर कर सकते हो from one place to another place, it is called as data transfer rate, ठीक है ना। डिस्क के ऊपर हम ये तीन फैक्टर्स के ऊपर सारा काम करते हैं। हार्ड डिस्क की अगर हम लोग बात करें तो ये कैसी है, मैग्नेटिक ऑक्साइड का इस्तेमाल करके डेटा को स्टोर करती है। समझ में आ गया है? इतना समझ में आ गया है तो एक बार जल्दी से वीडियो को लाइक करेंगे, थम्स अप करेंगे, मुझे बताएंगे कि सब कुछ याद हो गया है। अब मैं कुछ ऐसी चीजें आपको बता रही हूँ जो आपको याद रखनी है, है ना। कुछ वैल्यूज होती है ना, कितना डेटा स्टोर कर सकता है, कितने टाइम के लिए स्टोर कर सकता है, इस तरीके से। तो जैसे कि ऑप्टिकल डिस्क है आप लोगों की, ऑप्टिकल डिस्क क्या होती है, लाइट की प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके डेटा को स्टोर करती है, है ना, इस तरीके से। लेजर प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करती है, लेजर ऑप्टिकल है नाम में ही। देखो याद रखना, आपके लिए जो आपका डीवीडी रोम्स है उस डीवीडी रोम के अंदर हम अबाउट 4.7 जीबी का डेटा स्टोर करके रख सकते हैं। डीवीडी जो होता है वो आपके सीडी से बेटर माना जाता है। डीवीडी जो है वो आपके बेटर माना जाता है सीडी से, क्योंकि ये डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क है। कितना डेटा इसके अंदर रख सकते हो एक बारी में? मैक्सिमम 4.7 जीबी। जीबी का मतलब समझते हो ना? चलो बहुत बढ़िया। आगे देखो, जो आप लोगों के लिए सीडी है, उन सीडी की क्या होती है मैम? सीडी की जो कैपेसिटी होती है वो होती है 700 एमबी, इसीलिए बेटर होता है, समझ गए मैम? ज्यादा डेटा ये एक समय के अंदर हम स्टोर कर सकते हैं। सीडी के अंदर 700 एमबी लिखा है और जीबी की टर्म्स में बात करूं तो 4.7 जीबी आपका डीवीडी। ये जीबी और एमबी क्या होता है, चलो आज आप मुझे कमेंट करके बताना, क्या आप चाहते हो कि ये मैं मेमोरी की सारी की सारी जो यूनिट्स है वो आप लोगों से डिस्कस करूँ, जीबी, एमबी, टीबी ये सारी डिस्कस करूँ, इसके अलावा इनके न्यूमेरिकल्स करवाऊँ। अगर आप चाहते हो तो कमेंट के अंदर येस ज़रूर लिख देना।
ट्रांजिस्टर्स फ्लिप फ्लॉप के कम्युनिक, देखो अगर मैं कंटिन्यूअसली फ्लिप फ्लॉप्स को एक ही स्ट्रीक में लगा दूं तो वही ट्रांजिस्टर बन जाता है, ठीक है मनीष। ट्रांजिस्टर्स जो होते हैं वो कलेक्शन ऑफ फ्लिप फ्लॉप ही होते हैं, तो एक्चुअली में इतना डिफरेंट है नहीं, ठीक है। सीडी हो गई, डीवीडी हो गई, दोनों में क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है, ये सब चीज़ें मैंने बता दी। केवल आर लिखा है तो केवल रीडेबल या रिकॉर्डेबल है, आर डब्ल्यू लिखा है तो रीराइटेबल होता है, ठीक है ना। अगर डबल साइडेड आपकी डिस्क है तो याद रखना आप एक बारी के अंदर 9.4 जीबी का डेटा रख सकते हो, 9.4 जीबी, सही है। आगे बात की जाए तो ब्लू रे डिस्क नई टेक्नोलॉजी है, ये जो है ये आपके ब्लू रेजर के ऊपर काम करती है, चश्मे भी बनते हैं इसके। ब्लू रे की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है, 25 जीबी, 50 जीबी, 100 जीबी तक का डेटा ये स्टोर करके रख सकती है। ब्लू रे जो है वो आपकी बिल्कुल एसएसडी के कंपैरिजन में तेज भी होती है, पावर भी कम कंज्यूम करती है, मतलब अच्छी मेमोरी है ये, एसएसडी के साथ में आके खड़ी हो गई है ये, ठीक है। तो पच्चीस डी, पच्चीस जीबी से लेकर पूरा का पूरा आप लोगों के लिए 100 जीबी तक का डेटा ये रख सकती है। ब्लू रे डिस्क इसका नाम है। मैग्नेटिक डिस्क और आपकी ऑप्टिकल डिस्क में क्या डिफरेंस है ये मैंने आपको बता दिया है। एक चीज याद रखना, आप लोगों से एक्सेस के टाइप पूछे जाते हैं तो याद रखना कि मैग्नेटिक डिस्क में रैंडमली डेटा को आप एक्सेस कर सकते हो, वेयर एज आपकी ऑप्टिकल डिस्क के अंदर आप डेटा को सीक्वेंशियली एक्सेस करते हो। कैसे करते हो? सीक्वेंशियली एक्सेस करते हो, इसीलिए ये स्लो होता है, ये तेज होता है। आपसे हायरार्की पूछी जाएगी। आगे बात करें मैग्नेटिक टेप ड्राइव्स की बात करी थी हम लोगों ने, तो देखो टेप ड्राइव्स जो है वो आप लोगों के इस तरीके से दिखते थे, कैसेट वाला फॉर्म है ये, ये आपकी टर्शरी मेमोरी है, डेटा वेयर हाउसेस के अंदर मैम ये रखी जाती है, ठीक है ना। एक क्वेश्चन के साथ में करते हैं वीडियो का एंड। क्वेश्चन देखो मजेदार है, क्या कह रहा है, आपको करेक्ट ऑर्डर बताना है कंप्यूटर स्टोरेज का according to the descending order of their access speed. Descending मतलब सबसे ज्यादा से सबसे कम ऑर्डर में आपको लगाना है। तो सबसे ज्यादा एक्सेस स्पीड किसकी रहेगी? कैश की, फिर किसकी रहेगी मैम? रजिस्टर्स भी है ऑप्शन में, तो आपके लिए रजिस्टर सबसे तेज होंगे, फिर कैश होगा, फिर मेन मेमोरी होगी, फिर आप लोगों के लिए क्या होगा, आपके लिए मैग्नेटिक डिस्क होगा। हो गया ना, decreasing order of access speed, ठीक है ना, डी ए बी सी। समझ गए हो? ये रहा आपका आज का होमवर्क सवाल, सभी लोग देख पा रहे हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही लिखा है। इस होमवर्क सवाल का जवाब आप लोग मुझे देंगे आज के कमेंट सेक्शन के अंदर। साथ ही साथ आज कमेंट सेक्शन के अंदर आप मुझे एक और चीज बताने वाले हैं जो कि आप लोगों के प्रीवियस एग्जाम के अंदर पूछा गया था। देखो बढ़िया सवाल है, मैं ये कह रही हूँ कि जो आप लोगों की फ्लॉपी डिस्क है, उस फ्लॉपी डिस्क का जो स्टोरेज है वो कितना होता था। अब तो ये ऑब्सोलेट हो गई है। फ्लॉपी डिस्क के अंदर हम कितना डेटा को स्टोर करके रख सकते हैं ये आपको बताना था, ठीक है ना। बाकी मैंने आपको बता ही दिया है कि आपके लिए जो सीडी है वो सेवन हंड्रेड एम बी का होता है, ठीक है। अगर बात किया जाए आप लोगों के डीवीडीज होते हैं तो डीवीडीज के अंदर सेवन, देखो डीवीडी जो है वो फोर पॉइंट सेवन जीबी और अगर डबल साइडेड है, डबल साइडेड आपका डीवीडी है तो नाइन पॉइंट फोर जीबी तक का डेटा स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक है। अब आज आपको जाके जो टॉपिक को रिवाइज करना है वो भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि जो आपका रिवीजन है वो किसका होगा। रिवीजन में आप लोगों को मैंने Memory हायरार्की और साथ ही साथ Memory यूनिट्स, इनके बहुत सारे वीडियोस दिए हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस भी सॉल्व करवाए हैं। तो आपको ये क्वेश्चंस और ये टॉपिक को रिवाइज करना है। आज जाके आपको ये रिवाइज करना है, Memory हायरार्की और Memory यूनिट्स वाला टॉपिक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर एक बार ये पढ़ लिया तो आपका पूरा Memory वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना। अभी नहीं बताना है, कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो सभी लोग वीडियो को एक बार जल्दी से लाइक कर देंगे, कमेंट करके ज़रूर मुझे बताएंगे। बाकी कल का जो हमारा सेशन है, कल के सेशन में मैंने लिया है एक प्रैक्टिकल टॉपिक जो है सिलोजिज्म। एक ऐसी ट्रिक सिखाऊंगी सिलोजिज्म की जिसमें मैं गारंटी करती हूँ कि हंड्रेड परसेंट आपका सवाल सही होगा ही होगा। तो कल अपन क्या पढ़ेंगे? कल अपन पढ़ेंगे सिलोजिज्म, लॉजिकल रीजनिंग का टॉपिक, ठीक है ना। तो चलिए जी, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आप सभी लोगों से हमारे कल के सेशन में नाइन पी एम। इनके क्वेश्चंस मैं सॉल्व कराऊंगी, तो आज रात को नौ बजे मिलूंगी आपसे क्वेश्चन सॉल्विंग के लिए, सभी के सभी ict के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए, ठीक है गाइस, बाय बाय।